अब तक के वीडियोस में हमने देखा कि आज से ढाई हज़ार साल पहले मगध राजा अशोक ने बोल्डर पर क्या क्या मेजर और माइनर एडिक्ट्स यानी बड़े बड़े और छोटे पॉइंट्स लिखवाए थे और पिलर्स पर क्या क्या मेजर एडिक्ट्स यानी बड़े बड़े पॉइंट्स लिखवाए थे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि उन्होंने पिलर्स और गुफा की दीवारों पर क्या लिखवाया था, जिसे क्रमशः माइनर pillar एडिक्ट और Cave Edicts कहा जाता है। आइए जानते हैं पहले माइनर pillar edicts के बारे में। कुल पाँच माइनर एडिक्ट्स हैं जो पिलर्स पर निम्न स्थानों में स्थित है। पहला pillar सारनाथ में है, जो उत्तर प्रदेश के वाराणसी ज़िले में है। दूसरा pillar सांची मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले में है। तीसरा रुक्मिण देई या रुम्मन देई अभिलेख, जो नेपाल की तराई में है। चौथा निगलिहवा अभिलेख, यह भी नेपाल की तराई में है। और पांचवा इलाहाबाद pillar एडिक्ट, जो प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है, इसे रानी का स्तंभ लेख भी कहा जाता है। आइए देखते हैं एक एक कर इन एडिक्ट्स को। सबसे पहले जानते हैं सारनाथ स्तंभ यानी सारनाथ pillar के बारे में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी स्थित सारनाथ pillar की ऊंचाई शुरू में 55 फीट थी, अभी इसकी ऊंचाई केवल 7 फीट 9 इंचेस है। स्तंभ का निचला भाग अपने मूल स्थान में है। स्तंभ का ऊपरी सिरा अब सारनाथ संग्रहालय में है। इस स्तंभ पर तीन लेख उल्लिखित हैं। पहला लेख अशोककालीन ब्राह्मी लिपि में है, दूसरा कुषाण काल का है और तीसरा लेख गुप्त काल का है। आइए देखते हैं राजा अशोक ने क्या लिखवाया था इस pillar पर।
देवताओं के प्रिय पाटलिपुत्र में कोई संघ में फूट न डाले, जो कोई चाहे वह भिक्षु हो या भिक्षुणी, संघ में फूट डालेगा, उसे श्वेत वस्त्र पहनाकर उस स्थान में रखा जाएगा जो भिक्षु और भिक्षुणियों के योग्य नहीं है। इस प्रकार मेरी यह आज्ञा भिक्षु संघ और भिक्षुणी संघ को बता दी जाए। देवताओं के प्रिय ऐसा कहते हैं, इस प्रकार का एक लेख आप लोगों के पास आपके कार्यालय में रहे और ऐसा ही एक लेख आप लोग उपासकों के पास रखें। उपासक लोग हर उपवास के दिन इस आज्ञा पर अपना विश्वास दृढ़ करने के लिए आएं। निश्चित रूप से हर उपवास के दिन प्रत्येक महामात्र इस आज्ञा पर अपना विश्वास जताने तथा इसका प्रचार करने के लिए उपवास में सम्मिलित हों। जहां पर आप लोगों का अधिकार हो वहां वहां आप सभी जगह इस आज्ञा के अनुसार प्रचार करें। इसी प्रकार आप लोग सभी विषयों में भी अधिकारियों को इस आज्ञा के अनुसार प्रचार करने के लिए भेजें।
सारनाथ लेख में नियुक्त महामात्यों को संबोधित किया गया है, जिसमें सम्राट ने आदेश दिया है कि जो कोई भिक्षु या भिक्षुणी संघ में फूट डालेंगे या संघ की निंदा करेंगे, उन्हें सफ़ेद कपड़े पहनाकर संघ से बाहर निकाल दिया जाएगा। दूसरा सांची स्तंभ। सांची स्तंभ मध्य प्रदेश में भोपाल से 46 किलोमीटर दूर रायसेन डिस्ट्रिक्ट में सांची नामक जगह पर है। यहाँ भी स्तंभ का निचला हिस्सा अभी भी खड़ा है, स्तंभ का ऊपरी हिस्सा सांची पुरातत्व संग्रहालय में है। स्तंभ जब बरकरार था, तब यह लगभग 42 फीट ऊँचा था। जिस बलुआ पत्थर से स्तंभ को तराशा गया है, वह कई सौ मील दूर चुनार की खदानों में पाया जाता है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि 40 फीट से अधिक लंबाई के पत्थर के सिंगल ब्लॉक को, जिसका वज़न कई टन होगा, वे लोग ढाई हज़ार साल पहले सक्षम थे ले जाने ले आने में। शायद गंगा, यमुना और बेतवा नदियों में बरसात के मौसम में राफ्ट का उपयोग करते हुए जल परिवहन का उपयोग करते थे। आइए देखते हैं राजा अशोक ने क्या लिखवाया था इस सांची pillar एडिक्ट में।
पथ भिक्षुओं और भिक्षुणियों दोनों के लिए निर्धारित है। जब तक मेरे बेटे और परपोते शासन करेंगे और जब तक चंद्रमा और सूर्य सहन करेंगे, भिक्षु या भिक्षुणी जो संघ में विभाजन का कारण बनेंगे, उन्हें सफेद वस्त्र पहनने के लिए मजबूर किया जाएगा और अलग रहने के लिए। मेरी इच्छा किस लिए है? ताकि संघ एकजुट रहे और लंबे समय तक टिके रहे।
सांची और सारनाथ के लघु स्तंभ लेख में अशोक अपने महामात्यों को संघ भेद रोकने का आदेश देते हैं। तीसरा, रुम्मिनदेई स्तंभ, जो कि लुम्बिनी, नेपाल की तराई में स्थित है। फाहियान एक चीनी बौद्ध भिक्षु, यात्री, लेखक और अनुवादक थे, जो 399 ईस्वी से लेकर के 712 ईस्वी तक भारत, श्रीलंका, आधुनिक नेपाल में स्थित गौतम बुद्ध के जन्म स्थल कपिल वस्तु की धर्म यात्रा पर आए थे। उनकी यात्रा के समय भारत में गुप्त राजवंश के चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का शासन था। ह्वेनसान एक प्रसिद्ध चीनी बौद्ध भिक्षुक थे। वे हर्षवर्धन के शासनकाल में, यानी 630 एडी में भारत आए थे और 15 वर्षों तक भारत में रहे थे। उन्होंने अपनी पुस्तक सी यू की में अपनी यात्रा तथा तत्कालीन भारत का विवरण दिया है। 1896 में, यानी जेम्स प्रिंसेप के 1836 में ब्राह्मी लिपि को डिकोड करने के 60 साल बाद जनरल खड़ग शमशेर बहादुर राणा और एलोइस एंटोन फ्यूरर ने इन दोनों चीनी यात्रियों की लिखी किताबों को पढ़कर रुम्मिनदेई नेपाल में इस pillar को खोज डाला। आइए देखते हैं क्या लिखवाया था अशोक ने इस pillar पर। इस बार मिस माइक्रोसॉफ्ट कल्पना जी प्राकृत लैंग्वेज पढ़ने की कोशिश कर रही हैं, फिर हिंदी में भी पढ़ देंगी।
देवान पियन पियदसिन लाजिन वीस्तिवसाभिसीते नतन आगाच महीयते हिंद बुधे जाते सख्य मुनीति सिविग्भीचा कलापित सिलाय में च उस्पापिते हिंद भगवान जाते ती लुम्बिनी में उबलिके कट अठभगिए च। देवताओं के प्रिय प्रियदर्शी राजा ने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष बाद स्वयं आकर इस स्थान की पूजा की क्योंकि यहाँ शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म हुआ था। यहाँ पत्थर की एक प्राचीर बनवाई गई और पत्थर का एक स्तंभ खड़ा किया गया। बुद्ध भगवान यहाँ जन्मे थे, इसलिए लुम्बिनी ग्राम को कर से मुक्त कर दिया गया और पैदावार का आठवां भाग भी जो राजा का हक था, उसी ग्राम को दे दिया गया।
रुम्मिनदेई अभिलेख अशोक का सबसे छोटा अभिलेख है, इस स्तंभ लेख में अशोक की लुम्बिनी यात्रा और लुम्बिनी के लोगों को कर में दी गई छूट का वर्णन है। अशोक ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में इस स्थान का दौरा किया था और इसे बुद्ध के जन्म स्थान के रूप में पहचाना था। चौथा, निगाली सागर स्तंभ या निगाली सागर pillar. अशोक का एक दूसरा स्तंभ लुम्बिनी के उत्तर पश्चिम में लगभग 22 किलोमीटर दूर निगाली सागर स्तंभ और तीसरा 24 किलोमीटर दूर पश्चिम में गोतीहवा स्तंभ, जिसमें कोई शिलालेख नहीं है, में स्थित है। निगाली सागर pillar पर लिखी गई बातें।
महामहिम राजा प्रियदर्शन ने अपने शासनकाल के चौदहवें वर्ष में दूसरी बार बुद्ध कनक मुनि के स्तूप का विस्तार किया और अपने शासन के बीसवें वर्ष में व्यक्तिगत रूप से आकर श्रद्धा अर्पित की और एक पत्थर का स्तंभ स्थापित किया।
इस अभिलेख से पता चलता है कि अशोक अपने राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष में निगाली सागर तक आए थे तथा यहाँ कनक मुनि यानी गौतम बुद्ध के स्तूप की ऊंचाई को बढ़ाकर दुगना कर दिए थे। पांचवा स्तंभ इलाहाबाद स्तंभ स्थित है प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में, जिसे कौशाम्बी से मुगल शासक अकबर ने लाकर प्रयागराज में खड़ा करवाया था। यह 35 फीट ऊंचा है।
देवताओं के प्रिय के आदेश पर हर जगह के अधिकारियों को निर्देश दिया जाता है कि दूसरी रानी का उपहार जो कुछ भी हो, चाहे वह आम बाग हो, मठ हो, दान देने वाली संस्था हो या कोई अन्य दान, वह उस रानी के श्रेय में गिना जाए। दूसरी रानी तिवला की माता कारुवाकी।
इस एडिक्ट से यह पता चलता है कि राजा अशोक की दूसरी पत्नी का नाम कारुवाकी था। शिलालेख में उनके पुत्र राजकुमार तिवाला की मां के रूप में उनकी पहचान की गई है, जो अशोक के इकलौते पुत्र हैं। इसे क्वींस एडिक्ट भी कहा जाता है। ये सभी अभिलेख प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। अब लगे हाथों गुफा अभिलेख भी जान लेते हैं। दोस्तों, मेरा नाम संजय शरत है और आप देख रहे हैं KuchhVee। दक्षिण बिहार के गया जिले में स्थित बराबर नामक तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के लेख प्राप्त हुए हैं। इन सभी की भाषा प्राकृत और लिपि ब्राह्मी है। बराबर पहाड़ी गुफाएं भारत में सबसे पुरानी रॉक कट केव्स हैं। बराबर हिल में चार गुफाएं हैं, Sudama cave, Vishwakarma cave, Karan Chaupar cave और लोमस ऋषि केव। सुदामा केव में लिखी बातें।
राजा प्रियदर्शन ने अपने शासन के बारहवें वर्ष में बरगद की यह गुफा आजीविकों को अर्पित की थी।
विश्वकर्मा केव में लिखी बातें।
राजा प्रियदर्शन ने अपने शासनकाल के बारहवें वर्ष में खलटिका पर्वत की यह गुफा आजीविकों को अर्पित की थी।
करण चौपर गुफा में लिखी बातें।
जब राजा प्रियदर्शन का उन्नीसवें वर्ष का अभिषेक हुआ था, वह जालिहा गए और फिर यह गुफा, जिसे सुप्रियक्षा कहा जाता है, आजीविका को दिया गया था।
लोमस ऋषि गुफा। लोमस ऋषि गुफा में अशोक का कोई भी अभिलेख नहीं है। तो ये थे राजकुमार तिवाला के पिता, रानी कारुवाकी के पति, मगध राजा देवानाम पियदस्सी अशोक के द्वारा बोल्डर्स, पिलर्स और केव्स में लिखवाई बातें, जिन्हें आप पत्थर की लकीर समझिए और उनसे क्या निष्कर्ष निकलता है अपने विवेक से खुद ही इतिहास लिख डालिए। आशा है वीडियो पसंद आया होगा।